महाबार में देखने को मिला भारी हुजूम। इस दौरान भाटी ने समर्थकों के समक्ष अपने संबोधन में कहा कि उनको लेकर अफवाहें उड़ रही हैं कि रविंद्र सिंह भाटी जयपुर में या दिल्ली में, जिसके जवाब में भाटी ने कहा कि दिल्ली तो हम जाएंगे लेकिन 26 तारीख के बाद। अपने संबोधन के साथ ही भाटी ने ये बात भी साफ कर दी कि अब वह पीछे हटने वाले नहीं हैं और चुनाव लड़कर ही रहेंगे। भाटी की यात्रा के दौरान बांद्रा में उन्हें हाथी पर बैठाकर रैली निकाली गई। यह पहली बार था जब थार के रेतीले धोरों में किसी राजनेता समर्थन प्रचार के लिए हाथी लाए हैं। इस दौरान बांद्रा में अपने संबोधन में भाटी ने कहा कि लोग ऊंट में मोरी बांध उसे काबू करने की बात कर रहे थे, अब तो हाथी आ गया। इसमें कहा कि मोरी डालेंगे। भाटी ने अपने संबोधन में यह भी कहा कि बहुत दिनों से उन पर काफ़ी निजी हमले हो रहे हैं, लेकिन वह उनके समर्थक उनके खिलाफ एक भी गलत शब्द नहीं बोलेंगे, क्योंकि सभी नेतागण भाटी के लिए सम्मानीय हैं। भाटी ने हेमाराम चौधरी के ऊंट वाले बयान के जवाब में कहा कि हेमाराम उनके दादा समान हैं, जब भी आवश्यकता पड़ेगी हेमाराम चौधरी को उनके पोते वीरेंद्र एवं रविंद्र में कोई फर्क महसूस नहीं होने देंगे।